दोस्तों, क्या आप जानना चाहते हैं कि जो हमारी ट्रेन है या बुलेट ट्रेन हुई या जो मेट्रो ट्रेन हुई, उसमें किस प्रकार की traction motor का use kiya jata है? AC motor का किया जाता है या DC motor का किया जाता है या सिंगल फेस का किया जाता है या थ्री फेस AC motor का किया जाता है? तो इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि जो ट्रेन होती हैं उसमें किस प्रकार की traction motor का use kiya jata है। ये क्वेश्चन इंटरव्यू के नज़रिए से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अगर आप किसी भी एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तब भी ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो अगर आप इसके बारे में सब कुछ डिटेल में जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या डाउट रह जाता है आप हमें comment कर सकते हैं। और अगर आप इसी प्रकार की आगे भी वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम इस प्रकार की वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो हमारी ट्रेन पहले आती थी, करीब हमारी जो सन 2000 है उससे पहले की जो ट्रेन होती थी, तो उसमें जो हमारी motor यूज़ होती थी वो DC series motor use होती थी। लेकिन जो अभी के टाइम में जो हमारे इंजन बनते हैं, जो लोको बनते हैं, उसमें जो motor यूज़ हो रही है वो हो रही है हमारी थ्री फेज़ इंडक्शन motor, जो कि एसी होती है। तो थ्री फेज़ इंडक्शन motor के कई टाइप होते हैं, लेकिन जो ट्रेन में motor यूज़ होती है वो squirrel cage induction motor होती है, जो कि हमारी थ्री फेज़ इंडक्शन motor का ही एक पार्ट होती है। तो यही motor है जो अभी हमारे जो लोको बनते हैं, लोकोमोटिव बनते हैं, उसमें यही motor यूज़ होती है। जो हमारी DC motor use होती थी वो अब यूज़ नहीं होती है। तो इससे पहले जो DC series motor use होती थी तो उसकी कई खामियां थी, जिसके कारण अब उसको यूज़ नहीं किया जाता। तो अगर बात करें तो उसका जो वेट होता था वो ज़्यादा होता था जो हमारी इंडक्शन motor है उसकी तुलना में सेम पावर पर। और दूसरा जो इसका मेंटेनेंस है वो भी बहुत ज़्यादा होता था और इसकी जो इफ़िशेंसी है वो थोड़ी कम होती थी। लेकिन जो हमारी इंडक्शन motor है इसमें बहुत सारी खूबियाँ हैं, इसकी इफ़िशेंसी भी अच्छी होती है और दूसरा इसका मेंटेनेंस भी बहुत ही कम होता है और इसका जो वेट है वो भी DC motor की तुलना में आधा होता है उसी पावर पर, सेम पावर पर। तो इसीलिए अब जो इंडक्शन motor है उसी का use kiya jata है। तो इससे पहले जो हमारी DC motor यूज़ होती थी अब उसका यूज़ करना बंद कर दिया है। और अब जितने भी लोकोमोटिव होते हैं, या चाहे वो हमारे ट्रेन के हों या फिर हमारे मेट्रो हो या फिर हमारे जो भी बुलेट ट्रेन हो, उसमें हमारी squirrel cage induction motor use होती है, थ्री फेस इंडक्शन motor ही यूज़ होती है। तो दोस्तों, अगर आपसे इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन कर लिया जाए कि ट्रेन में या जो मेट्रो होती है उसमें या हमारी बुलेट ट्रेन होती है उसमें किस प्रकार की traction motor का use kiya jata है, तो आपको एक ही जवाब देना है कि अभी जो है वो हमारी थ्री फेस इंडक्शन motor का use kiya jata है, जो कि squirrel cage induction motor motor होती है, जो इसी का एक पार्ट होती है।
लेकिन इससे पहले जो motor यूज़ होती थी वो हमारी DC series motor use होती थी। अब उसको यूज़ करना इसलिए बंद कर दिया है क्योंकि उसमें बहुत सारे नुकसान होते थे। लेकिन जो हमारी इंडक्शन motor है उसमें ऐसा नहीं है, उसमें हमारे कुछ बेनिफिट्स हैं DC motor की तुलना में। इसीलिए अब हम DC motor को छोड़ के एसी इंडक्शन motor का ही यूज़ कर रहे हैं और ये इसको सभी जगह यूज़ कर रहे हैं, चाहे हमारी मेट्रो हो चाहे हमारी train हो। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा इसके लिए हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आप किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप हमें comment कर सकते हैं। और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की किसी और वीडियो में।